हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SmartStudy में स्वागत है। आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली assessment worksheet number 6 करेंगे, जो कि class7 की है और सब्जेक्ट है साइंस। ये वर्कशीट 3 नवंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. Question number 1, write the location and the function of villi. Villi का लोकेशन और हमें फंक्शन बताना है कि कहाँ पर है। Villi are small finger like projection found inside the inner wall of the small intestine. Small intestine की जो इनर वॉल होती है वहाँ पर फिंगर लाइक प्रोजेक्शन मिलते हैं जिन्हें विलाई कहा जाता है। They increase the surface area for absorption. यहाँ पे क्या आ जाएगा, for absorption of the digestive food. जो फूड डाइजेस्ट हुआ है उसके अब्जॉर्प्शन के लिए सरफेस एरिया को इंक्रीज करते हैं। Question number second, the ruminant bring black swallowed grass into their mouth and chew it for some time, give reason. जो रूमिनेट्स एनिमल होते हैं वो क्या करते हैं, ग्रास को सोलो कर जाते हैं, निगल जाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, उसको कुछ कुछ टाइम के बाद वो उनका जो फूड है उनके माउथ में आता है और फिर उसे क्या करते हैं, च्यू करते हैं। इसका हमें रीज़न बताना है। तो ruminate swallows the food directly into their rumen and after some time they bring it back and chew it so that it can be broken and digest easily. इससे क्या होता है, जो उनका फूड है वो फटाफट वो एक बार ही निगल लेते हैं, उसको स्टोर करते हैं अपने रूमेन में और वापस माउथ में लाके उसे क्या करते हैं, च्यू करते हैं, जिससे कि क्या होता है, उनको वो जो उसमें सेल्यूलोज है वो क्या हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, the inner lining of the stomach secrete an acid, write its name and function. जो स्टमक की इनर लाइनिंग है वो कौन सा एसिड सिक्रेट करती है, उसका नाम बताना है और फंक्शन बताना है। तो कौन सा एसिड सिक्रेट करती है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसे हम एच सी एल भी लिख सकते हैं। इसे क्या लिख सकते हैं हम, इसके अलावा एच सी एल भी लिख सकते हैं। It kill germs and make the medium acidic. और क्या करता है ये, जितने भी जर्म्स हमारे स्टमक में है उनको किल करता है और इसके अलावा उस जो स्टमक का जो फूड है उसको मीडियम कैसा रखता है, एसिडिक मीडियम रखता है। अब देखते हैं next question, question number 4। देखो, write the name of the main digestive gland which secrete digestive juice. Digestive juice की आपको ग्लैंड्स के नाम बताने हैं जो क्या करता है, डाइजेस्टिव जूस को सिक्रेट करती है। तो कौन कौन सी ग्लैंड है, salivary gland, gall bladder and pancreas. तीन ग्लैंड्स हैं जो क्या करती है, डाइजेस्टिव जूस को सिक्रेट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number fifth, write difference between absorption and assimilation. Assimilation और अब्जॉर्प्शन में आपको क्या बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है। तो आइए देखते हैं, देखो क्या आंसर हो जाएगा इसका। फर्स्ट अब्जॉर्प्शन देखते हैं। It, it is the process It is the process of absorbing the digestive food molecule in our blood to the target site so that human digest can live and survive. देखो क्या कहा जा रहा है, फूड का अब्जॉर्प्शन, फूड का अब्जॉर्प्शन क्या कहलाता है, absorption. It is process to absorbing the digestive food. Digestive food को अब्जॉर्ब करने की जो प्रोसेस है उसे हम क्या कहते हैं, अब्जॉर्प्शन कहते हैं। जबकि एसिमिलेशन क्या होता है, assimilation is the process by which the absorption nutrient from food are being utilize in the tissue and various activity like eat, get energy for growth and repair और after getting transport through the blood and lymph. देखो जो फूड के थ्रू क्या किया गया है, देखो अब्जॉर्प्शन क्या किया गया है, जो भी हमने खाना खाया उसको अब्जॉर्ब कर लिया गया, उसको डाइजेस्ट, उसको डाइजेस्टिव फूड को अब्जॉर्ब करना अब्जॉर्प्शन कहलाता है।
अब उस अब्जॉर्प्शन के बाद का उसका यूटिलाइजेशन, मेन यहाँ पे याद रखो यूटिलाइजेशन जो किया जाता है उसे हम एसिमिलेशन कहते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नेक्स्ट देखो, फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है। The digestion of dash start in stomach. Stomach में डाइजेशन किसका स्टार्ट होता है? फैट का। यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? तो यहाँ पे देखेंगे the digestion of protein start in stomach. Stomach में किसका डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है? प्रोटीन का। फूड का तो देखो जो स्टार्च है वो कहाँ पे स्टार्च, स्टार्च का कहाँ पे हो जाता है? हमारी सलाइवरी ग्लैंड में, माउथ में स्टार्ट हो जाता है। तो प्रोटीन का यहाँ ध्यान रखेंगे, फूड नहीं आएगा यहाँ पे ना। तो प्रोटीन का जो डाइजेशन है वो कहाँ स्टार्ट हो जाता है? स्टमक में स्टार्ट होता है। Amoeba digest its food in the food vacuole. Amoeba का डाइजेशन कहाँ होता है? फूड वैक्यूल के अंदर होता है। अमीबा, अमीबा का डाइजेशन कहाँ पर होता है? फूड वैक्यूल में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कहा गया, draw the diagram of an amoeba and write its character. आपको क्या करना है, अमीबा का आपको डायग्राम बनाना है। इस तरह से देखो अमीबा का डायग्राम बनेगा, आपके एनसीईआरटी में दिया गया है और उसके करेक्टर्स आपको बताने हैं। तो आइए देखते हैं। इसके बाद एट्थ क्वेश्चन भी हम साथ में देखते हैं, explain human digestive system with the help of diagram. Human digestive system को आपको एक्सप्लेन करना है विद डायग्राम। तो एक प्रॉपर अच्छा सा डायग्राम बना दीजिएगा, उसी से क्या हो जाएगा, एक्सप्लेन हो जाएगा, फाइव मार्क्स आपको मिल जाएंगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन। तो देखिए फर्स्ट यहाँ पे इस तरह से अमीबा का डायग्राम हो जाएगा, concentric pseudo pseudia pseudopodia, food vacuoles, food particles, nucleus, cytoplasm. इस तरह से आप एक डायग्राम बना देंगे और इसके करेक्टरिस्टिक में लिखेंगे they are one cell microscopic animal. क्या है? वन सेल है। And they are trans transparent and are visible in the naked eye. ये क्या है? इनविजिबल है, दिखाई नहीं देते हैं आई से, इनविजिबल है और ट्रांसपेरेंट है। इनके पास क्या होती है? फूड वैक्यूल होती है, आप लिख सकते हैं, सूडोपोडिया होती है, आपके एनसीईआरटी में अच्छे से मेंशन है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें डाइजेस्टिव स्टैंड, डाइजेस्टिव जो ट्रैक है उसके बारे में पूरा सिस्टम बताना था। तो सबसे पहले सलाइवरी ग्लैंड, फिर ईसोफेगस आएगा, फिर स्टमक आएगा, उसके बाद में स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, उसके बाद में रेक्टम और एनस। यहाँ पे आप लीवर, गॉल ब्लैडर और पेनक्रियाज आप क्या लिख सकते हैं, ये ग्लैंड्स हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, पूरा एक ड्रॉ, जैसे कि आपको डायग्राम बनाया गया है उसी तरह से डायग्राम बना के आप इस तरह से एरो लगा के पूरा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको समझा सकते हैं। तो ये थी आज की वर्कशीट। वर्कशीट को कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.